हेलो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं चतुर्भुज के बारे में और चतुर्भुज के जितने भी फॉर्मूले हैं उन सारे फॉर्मूलों को इस वीडियो हम डिटेल से जानेंगे। तो शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले हम जानेंगे चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है। तो उसके हम यहाँ पे लिख के समझाने वाले हैं चतुर्भुज का क्षेत्रफल। चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर यहाँ पे लिखेंगे एक बटे दो D into P one plus P two. अब यहाँ पे लिख देते हैं ये जो डी पी ये जो लिखें ये क्या है उसके बारे में। जहाँ पे हो जाएगा डी जो है उसको हम विकर्ण कहेंगे, डी को विकर्ण, और उसके बाद यहाँ पे पी वन तथा में जो है पी टू उसके बारे में हम समझेंगे। पी वन तथा पी टू जो है ये विकर्ण है, विकर्ण पर जो लंब होगा उसे कहेंगे विकर्ण पर लंब है। यहाँ पे चतुर्भुज का क्षेत्रफल हम लिखे हैं one by two D P one plus P two. ये जो डी है ये विकर्ण हो गया, पी वन और पी टू जो है ये लंब हो गया, विकर्ण पर जो लंब होगा उसको हम कहेंगे पी वन और पी टू। अब हम समझने वाले हैं अगला चतुर्भुज का विकर्ण बराबर। चतुर्भुज का विकर्ण यानी चतुर्भुज का विकर्ण, विकर्ण जो है हम उसको डी से सूचित करते हैं और यहाँ पे जो प्रत्येक को, जो प्रत्येक को नब्बे डिग्री पर काटता हो, जो प्रत्येक को नब्बे डिग्री पर काटता है तब चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा, तब चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर यहाँ पे लिखेंगे डी वन गुने डी टू बट्टे में दो। अब इसके बारे में हम समझेंगे क्या कहना चाहते हैं। चतुर्भुज का विकर्ण जो है उसको हम डी से सूचित करते हैं और यहाँ पे लिखे हैं जो प्रत्येक को 90 डिग्री पर काटता हो यानी कि 90 डिग्री के एंगल पे उसे काटना होगा और कह रहा है तब चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा, तो वो यहाँ पे हो जाएगा डी वन गुना डी टू बट्टे में दो, यानी विकर्ण पहला विकर्ण गुना दूसरा विकर्ण बट्टे में दो। यही चतुर्भुज की दो ही सूत्र हैं। आशा करते हैं कि यह वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।